Breaking News ICSI का बहुत ही इंपॉर्टेंट announcement CSEET July 23 exam से रिलेटेड। स्टूडेंट्स प्लीज इस वीडियो को स्किप ना करें। और हाँ, एग्जाम के बाद जब आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, इसके बाद आपको सीएस एग्जीक्यूटिव में रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। सीएस एग्जीक्यूटिव में कैसे रजिस्ट्रेशन करना, जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसके नेक्स्ट डे वीडियो आ जाएगा, आप लोग उस वीडियो को देख के ही रजिस्ट्रेशन करना। तो कुछ मिस्टेक कर दोगे तो बाद में प्रॉब्लम हो जाएगा, तो बेटर है पहले वीडियो देख लीजिएगा, इसके बाद रजिस्ट्रेशन करने जाइएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। अब बात कर लेते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। इसको देखने के लिए आपको icsi के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि कल के डेट में 30 जुलाई 2023 के डेट में आप लोगों का एग्जाम हो रहा है। टाइमिंग सारे स्टूडेंट्स का अलग-अलग होगा। आप लोगों के मेल पे टाइमिंग आ गया होगा किस टाइम में आप लोगों का एग्जाम हो रहा है। ये एग्जाम में आप लैपटॉप और डेस्कटॉप से ही अपीयर कर सकते हो। और हाँ स्टूडेंट्स, निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, तो एक भी क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आना। जो क्वेश्चन आ रहा होगा उसको बनाओगे और जो क्वेश्चन नहीं आ रहा होगा उसको लास्ट में टिक करके ही आना है, सॉल्व करके ही आना, एक भी क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आओगे। कंटिन्यूअस आप लोग मॉनिटर होते रहोगे वीडियो और थ्रू ऑडियो के थ्रू। तो प्लीज आप लोग अनफेयर एक्टिविटी, चीटिंग करने का कोशिश मत कीजिएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, ध्यान से बातें को सुन लेना। एग्जामिनेशन के दौरान आपके पास दो चीज होना चाहिए, CSEET का एडमिट कार्ड पीडीएफ फॉर्मेट में निकाल करके अपने पास रख लीजिएगा, साथ में कोई भी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ जैसे कि Aadhaar card, PAN card, voter ID card, इन सब में से कोई एक होगा तो चल जाएगा। आपके पास हार्ड कॉपी में होना चाहिए। मॉक टेस्ट एग्जाम में मांगा या नहीं मांगा ये मैं नहीं सुनना चाहता हूं, आपके पास होना चाहिए, किसी भी समय आपसे मांग सक-, मांगा जा सकता है। और हाँ स्टूडेंट्स, आप लैपटॉप पे एग्जाम दे रहे हो या डेस्कटॉप पे एग्जाम दे रहे हो तो प्लीज आप लोग पावर बैकअप को रेडी रखिएगा। इनकेस बीच में किसी रीजन से इंटरनेट कनेक्शन फेल्ड हो जाता है या ऐसा कोई भी प्रॉब्लम होता है तो दोबारा से लॉगिन कर लोगे तुरंत, घबराने का जरूरत ही नहीं, दोबारा से आपको लॉगिन कर लेना है। आपका जो एग्जाम का टाइमिंग होगा, जो भी टाइमिंग आपके मेल पे आया होगा उससे 30 मिनट पहले लॉगिन करना है। कोशिश ये करना है कि 45 मिनट पहले से ही आप लोग रेडी रहो एग्जाम के लिए। आप लोग जब एग्जाम दे रहे हो तो आपके रूम में कोई और होना नहीं चाहिए, कोई भी मोबाइल फोन, ईयरफोन, ये सब चीज का यूज नहीं करोगे, चीटिंग करने का कोशिश नहीं करोगे। आपके पास बुक्स, नोट्स, ये सब कुछ भी नहीं होना चाहिए आपके टेबल के आसपास। क्वेश्चन पेपर को लाउड बोल करके भी नहीं पढ़ोगे, मोबाइल फोन से कैप्चर भी नहीं करोगे, कुछ भी नहीं करना, आपको सीधा एग्जाम देना है। और हाँ स्टूडेंट्स, मेंटली प्रिपेयर रहना कि ऐसा आपको एग्जाम के दौरान बोला जा सकता है कि 360 डिग्री रोटेट करो, तो आपको रोटेट करना पड़ेगा लैपटॉप को। अगर लैपटॉप से एग्जाम दे रहे हो, डेस्कटॉप से एग्जाम दे रहे हो, देन आप मैसेज करके बता दोगे कि हम डेस्कटॉप से एग्जाम दे रहे हैं। आपको बार बार पॉपअप मैसेज आता रहता है कि आपका आई कांटेक्ट सही से नहीं है या वॉइस के रिगार्डिंग में, तो प्लीज आप लोग घबराइएगा नहीं, आप लोग सही हो तो घबराने का जरूरत ही नहीं है। और हाँ, CSEET July 23 exam में कोई भी ब्रेक नहीं दिया जाएगा, तो आप लोग पहले से वॉशरूम जाना हो या खाना खाना हो, कुछ भी करना हो, सब कुछ करके रेडी रहिएगा।
वॉशरूम जा करके नाश्ता उस्ता करके रेडी रहिएगा, प्रोफेशनल एग्जाम देने जा रहे हो। अगर आप लोग अनफेयर एक्टिविटी करते हो, चीटिंग करने का कोशिश करते हो, पकड़े जाते हो तो रिजल्ट विथहेल्ड या कैंसिल हो जाएगा। बाकी आप स्टूडेंट्स अच्छे से एग्जाम में अपीयर करिए, सारे स्टूडेंट्स को ऑल the best, सबका एग्जाम बहुत अच्छा जाए। और इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा CSWT July 23 students के साथ। CSWT July 23 के व्हाट्सएप ग्रुप हो, टेलीग्राम ग्रुप हो, हर ग्रुप में शेयर कर दीजिए। CSWT July 23 के एग्जाम में कैसे अपीयर करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्लीज स्टूडेंट्स उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। बाकी आपके मन में कोई एडिशनल डाउट हो तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।